जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, अक्टूबर का महीना शुरू हो चुका है और अक्टूबर का महीना बहुत से शुभ त्योहारों के साथ, बहुत से योगों के साथ आया है। इस अक्टूबर के महीने में कुंभ राशि के लोगों के लिए किस तरह के परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे, आपकी दिनचर्या में किस किस तरह के परिवर्तन होंगे और किन किन चीज़ों में आपको लाभ मिलेगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में हम विस्तार से। बस आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो इस महीने में कई ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा और बहुत से महत्वपूर्ण त्यौहार भी आएँगे। अगर आप देखें तो इस नए महीने में जो शुरुआत हुई है पुष्य नक्षत्र के साथ हुई है एक अक्टूबर की, पहले सप्ताह में ही शारदीय नवरात्रि शुरू हो जाएँगे। इसके बाद विजयदशमी का पर्व होगा, उसके बाद शरद पूर्णिमा होगी जो बहुत ही उत्तम पूर्णिमा मानी जाती है। करवा चौथ जैसे प्रमुख त्यौहार भी इस महीने में आने वाले हैं। बड़े बड़े ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। इस महीने में न्याय के कारक ग्रह शनिदेव मकर राशि में वक्री स्थिति से मार्गी होने वाले हैं और गुरु भी इस महीने में मार्गी होंगे। इसके अलावा सूर्य, बुध, शुक्र और मंगल इन ग्रहों का राशि परिवर्तन भी होगा। तो ये जो सभी राशि परिवर्तन है, शनि का मार्गी होना है, शुभ योग बनने हैं और शारदीय नवरात्रि, इन सभी का प्रभाव आपके लिए कैसा होने वाला है, चलिए हम जानते हैं विस्तार से। इस महीने जो सबसे बड़ा परिवर्तन है वो है आपकी राशि के स्वामी शनि का। शनि अभी तक आपके बारहवें भाव में बैठे थे वक्री स्थिति में, यानी कि उल्टी चाल चल रहे थे, लेकिन अब वो सीधी चाल चलेंगे, मार्गी हो जाएँगे, मकर राशि में ही होंगे लेकिन उनकी चाल सीधी हो जाएगी। तो इससे जो भी आपकी स्थितियों में जो आपने देखा अशुभ जो प्रभाव हुए थे, वो सभी प्रभाव इस महीने बदलने वाले हैं। इस महीना के शुरू होने से ही आपकी जो परिस्थितियाँ हैं कुछ अनुकूल होती हुई आपको दिखाई देंगी। पहले से जो आपके रुके हुए कार्य थे वो कार्य आपके बनने लगेंगे, योग बहुत अच्छे बनेंगे, सभी कार्यों में गति आएगी। हालाँकि जो उत्तरार्ध का समय होगा तब आपको संघर्ष ज़्यादा करना पड़ सकता है अपने कामकाजों को पूरा करने के लिए। आपके सामाजिक क्षेत्र में नई जान पहचान बनेगी, आपका करियर, आपको आपका कारोबार, आपको वहाँ मनचाही प्रगति प्राप्त हो सकती है। बस आपको अपने जो मेहनत है उस पर ध्यान देना होगा। सरकारी नौकरी से जुड़े लोग हैं जो, और उनके कुछ कार्य अगर अटके हुए थे, मान लीजिए आपका प्रमोशन अटका हुआ था, कहीं आपका पैसा अटका हुआ था, कोई आपकी पेंशन अटकी हुई थी, तो ये जो सभी कार्य हैं ये इस महीने में आपके निश्चित रूप से पूरे होने वाले हैं। इस दौरान सुख सुविधाओं की प्राप्ति होगी और सुख सुविधाओं की चीज़ों पर खर्च भी ज़्यादा होने वाला है।
महीने के मध्य में आपको थोड़ी सी ध्यान रखना होगा। आपको अपने व्यवहार और अपनी वाणी दोनों पर ही नियंत्रण रखना होगा और इस दौरान अभिमान करने से बचना है, क्रोध करने से बचना है, क्योंकि मंगल जो है वो आपके अंदर क्रोध की अधिकता दे सकते हैं। मध्य माह के बाद सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, जो कि मंगल के साथ बैठे हुए थे, तो मंगल के साथ से ये निकल जाएँगे। इस दौरान आपके लिए जो स्थितियाँ हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से निर्मित होनी शुरू हो जाएँगी। करियर को लेकर, निजी जीवन को लेकर आप अगर बहुत ज़्यादा चुनौती का सामना कर रहे थे तो वो चुनौतियाँ अब आपकी दूर होती दिखाई देंगी। इस महीने में व्यावसायिक रूप से आपको अपने वरिष्ठों का सहयोग प्राप्त हो पाएगा और जो जातक राजनीति क्षेत्र पर जुड़े हुए हैं उनके लिए अच्छा होगा। लेकिन आपको अपने कार्यस्थल पर राजनीति नहीं करनी है, राजनीति की किसी भी चीज़ का हिस्सा आपको नहीं बनना है, वरना वो आपको नुकसानदेह साबित हो सकता है। इस राशि के जो जातक कानूनी सलाहकार हैं या कानूनी आप चीज़ों से जुड़े हुए हैं तो उनके लिए स्थितियाँ अच्छी रहेंगी। आपको अचानक से आर्थिक लाभ के योग बनेंगे, अचानक से आपको लाभ हो सकते हैं। नए रिश्ते इस महीने शुरू हो सकते हैं। नए रिश्ते की शुरुआत करने के लिए ये महीना बेहद उत्तम रहने वाला है। इस महीने की शुरुआत में ही यानी 11 अक्टूबर को ही जो शनि है वो मार्गी हो जाएँगे। शनि का मार्गी होना आपके कामकाज में तेज़ी लेकर आएगा। जो जातक अविवाहित थे उनके लिए विवाह के योग बनाएगा, क्योंकि गुरु भी वहाँ बैठे हैं। गुरु वक्री स्थिति में हैं और मध्य माह के बाद गुरु भी मार्गी होंगे। तो दोनों ग्रह एक साथ मार्गी होंगे तो इनका जो प्रभाव है वो बेहद अच्छा आपके लिए रहने वाला है। इससे आपके परिवार के सदस्यों के साथ संबंधों में सुधार होगा और इन ग्रहों के मार्गी होने से आपके लिए जो समय होगा वो काफ़ी आनंददायक होगा। जो जातक शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं या म्यूचुअल फंड जैसी चीज़ों से जुड़े हुए हैं उनके लिए 18 अक्टूबर के बाद का समय बेहद अच्छा होने वाला है, क्योंकि 18 अक्टूबर को ही गुरु जो है वो मार्गी होंगे और साथ में बुध भी मार्गी होने वाले हैं। बृहस्पति शनि के साथ युति बनाए हुए हैं, लेकिन तब जो युति होगी तब मार्गी ग्रहों की युति होगी। तो यहाँ जो शेयर मार्केट है उसमें अचानक से परिवर्तन दिखाई देंगे। जो डे ट्रेडर्स हैं उनको थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी है और इस दौरान जो आईटी, सॉफ्टवेयर, टेक्सटाइल या ऐसी कंपनियों से जुड़े हुए हैं उनके लिए स्थितियाँ बेहद अनुकूल रहेंगी, उनके लिए अच्छी स्थितियाँ बनेंगी लाभ कमाने की। इस दौरान आपको अपने करियर के क्षेत्र में बस ध्यान रखना है, कोई भी डिसीज़न आपको जल्दबाजी में नहीं लेना है।
आपको बहुत अच्छे नतीजे मिल सकते हैं इस महीने में अपने कामकाज में। फिर चाहे आप व्यापार करते हैं, चाहे आप नौकरी करते हैं, बस आपको किसी भी तरीके की जल्दबाजी नहीं करनी है। जो इस राशि के विवाहित जातक हैं, उनके लिए ये महीना काफ़ी अच्छा रहेगा। विवाहित जीवन आपका बेहद अच्छा रहेगा। जीवन साथी की सेहत का थोड़ा ध्यान ज़रूर रखना है, उनको सेहत संबंधी कुछ परेशानियाँ हो सकती हैं, वरना अगर आप विशेष सावधानी नहीं बरतेंगे तो अस्पताल के चक्कर तक भी लगाने पड़ सकते हैं। तो उनकी सेहत का आपको ध्यान रखना है। प्रेम संबंधों की दृष्टि से ये महीना मध्य माह के बाद का समय ज़्यादा अच्छा रहेगा। शुक्र इस महीने के अंत तक आपके दसवें भाव में केतु के साथ बैठे होंगे। शुक्र की स्थिति भी आपके लिए अच्छी रहेगी, सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाली होगी। केतु कुछ आपको गले संबंधी परेशानियाँ ज़रूर दे सकता है या आपका मन भटका सकता है, तो गलत चीज़ों की तरफ आपको ध्यान नहीं देना है। किसी भी गैर कानूनी गतिविधियों का हिस्सा आपको नहीं बनना है। इस महीने में त्यौहार हैं और त्योहारों के समय ही बहुत अच्छे योग भी बनेंगे। इन योगों का पूरा प्रभाव आपको ज़रूर लेना होगा। शरद पूर्णिमा जैसा पर्व इस महीने में आएगा, जो कि माँ लक्ष्मी को समर्पित है और माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का ये दिन होता है, शरद पूर्णिमा का दिन। अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए ये महीना अच्छा रहेगा। अगर आप परिश्रम करेंगे तो सफलता मिलने की संभावनाएं आपके लिए बन रही हैं। इस महीने में आप अपनी पढ़ाई की तरफ ज़्यादा एकाग्रता रखें तो, और इस महीने में किसी भी तरह की लापरवाही आप ना बरतें। तो अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बैठते हैं तो निश्चित रूप से वहाँ आपको सफलता देखने को मिल सकती है। उपाय आप ज़रूर करें। शनि के उपाय करना आपके लिए इस महीने बेहद शुभ फल देने वाला होगा। इसके लिए आप सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं शनिवार के दिन, और किसी दिव्यांग व्यक्ति को खाने पीने की वस्तुएं दान कर सकते हैं, काला कंबल दान कर सकते हैं, चप्पल या वस्त्र दान कर सकते हैं। शनि के उपाय करना बहुत उत्तम रहेगा आपके लिए। इन कार्यों को आप ज़रूर करें। निश्चित रूप से शनि का आशीर्वाद, शनि की कृपा से आपके सभी कार्य ज़रूर बनेंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।